कनाडा बनने की चाहत में pakistan-America के सामने पहुँचा था, लेकिन यहाँ तो केस ही उल्टा हो गया है। एक तरफ जहाँ अमेरिका ने कहा है कि हम तुम्हारे बीच में नहीं आने वाले हैं, तो वहीं दूसरी तरफ क्या हाफिज सईद मारा गया है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा उथल पुथल मचा हुआ है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पिछले कुछ सालों में पाकिस्तान में कई मोस्ट वांटेड आतंकवादी रहस्यमय तरीके से मार दिए गए हैं। ये सभी भारत की मोस्ट वांटेड लिस्ट में शामिल थे। अब इसी कड़ी में भारत के दुश्मन नंबर एक आतंकी हाफिज सईद का नाम भी जोड़ा जा रहा है। कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी आतंकी हाफिज सईद जिंदगी और मौत से जूझ रहा है। सोशल मीडिया पर ऐसा दावा किया जा रहा है कि हाफिज सईद को अज्ञात लोगों ने खाने में जहर दे दिया है। खाने के कुछ देर बाद उसे खून की उल्टी हुई। हालत बिगड़ने पर उसे लाहौर के मेयो अस्पताल ले जाया गया, जहां उसका इलाज आईसीयू में चल रहा है। सोशल मीडिया के एक्स प्लेटफॉर्म पर हाफिज सईद इस वक्त ट्रेंड कर रहा है। हालांकि अभी तक इस खबर की कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। आपको बता दें, हाफिज सईद को जहर दिए जाने की खबर ऐसे मौके पर हुई है जब ब्रिटिश अखबार the guardian ने पाकिस्तान में करीब 20 आतंकियों की टारगेट किलिंग में भारत का हाथ होने का दावा किया है। वहीं इस बीच पाकिस्तान में भारत के रक्षा मंत्री का एक बयान खूब वायरल हो रहा है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पिछले सप्ताह एक निजी न्यूज चैनल से बातचीत करते हुए कहा था कि सरकार देश की शांति में खलल डालने की कोशिश करने वाले आतंकवादियों को नहीं बख्शेगी और चाहे वो पाकिस्तान में ही क्यों न छिपे हो, उनका हिसाब किताब करेगी। अब उनका ये बयान पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के इस बयान को हाफिज सईद की मौत से जोड़कर देखा जा रहा है। आपको बता दें, पिछले साल हाफिज सईद के बहनोई और ग्लोबल टेररिस्ट अब्दुल रहमान मक्की के गायब होने की खबर आई थी। हालांकि बाद में इस बारे में अधिक जानकारी सामने नहीं आई। इतना ही नहीं, सितंबर महीने में हाफिज सईद के बेटे कमालुद्दीन सईद के अपहरण की भी खबर उड़ी थी। बताया गया था कि कमालुद्दीन को कार में आए कुछ लोगों ने पेशावर से किडनैप कर लिया। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई भी उसे ट्रेस नहीं कर पा रही है। बाद में टाइम्स ऑफ India ने सूत्रों के हवाले से अपनी रिपोर्ट में बताया था कि कमालुद्दीन को किडनैप नहीं किया गया, बल्कि उसके पिता हाफिज सईद और संगठन के दर्जनों दूसरे आतंकियों की तरह उसे भी आईएसआई ने सुरक्षित जगह पर पहुंचा दिया है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने अपनी अपडेटेड सूचना में जानकारी दी थी कि मुंबई में हुए आतंकी हमले का मास्टरमाइंड और प्रतिबंधित आतंकी संगठन जमातुल दावा का चीफ आतंकी हाफिज सईद पाकिस्तान की हिरासत में वो पाकिस्तान में 78 साल की कैद की सजा काट रहा है। यूएन ने इसी साल जनवरी में बताया कि हाफिज सईद 12 फरवरी 2020 से 78 साल की सजा काट रहा है। वो टेरर फंडिंग के सात मामलों में दोषी साबित हो चुका है। आपको बता दें कि भारत की जाँच एजेंसियाँ कई मामले में हाफिज सईद को तलाश रही है। अब ये जहाँ पर हालात पहले से ही पाकिस्तान के अंदर खराब है, वैसे में अब अमेरिका ने मीडिया रिपोर्ट पर एक प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा है कि वो इस डेवलपमेंट पर नजर रखा है, लेकिन वो इस स्थिति के बीच में नहीं आएगा। पाकिस्तान चाह रहा था कि उसे भी कनाडा की तरह अमेरिका का समर्थन हासिल हो और वो भारत को इंटरनेशनल फोरम में एक विलेन की तरह पेश कर सके, लेकिन पाकिस्तान के मंसूबे फेल हो गए। पाकिस्तान में हत्याओं को अंजाम देने के बारे में भारत के खिलाफ इस्लामाबाद के आरोपों पर गार्जियन के लेख पर अमेरिका की स्थिति पर एक सवाल पूछा गया, जिस पर अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा कि हम इस मुद्दे के बारे में मीडिया रिपोर्टों को फॉलो कर रहे हैं, हम इन आरोपों पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे। निश्चित रूप से हम स्थिति के बीच में नहीं आने वाले हैं, लेकिन हम दोनों पक्षों को तनाव से बचने और बातचीत के माध्यम से समाधान खोजने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। पाकिस्तान की कोशिश थी कि जिस तरीके से सीएए और भारत में हो रहे चुनावों को लेकर पिछले कुछ दिनों से अमेरिका की तरफ से प्रतिक्रियाएं आई हैं, उसी तरह का साथ वो हासिल कर लें। खासकर कनाडा में खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के बाद अमेरिका ने काफी हद तक कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के लगाए गए आरोपों का साथ दिया था, जिसकी वजह से भारत और अमेरिका के संबंध तनावपूर्ण भी हुए हैं। लेकिन अमेरिका ने साफ कर दिया है कि वो भारत और पाकिस्तान के बीच के विवाद में नहीं आएगा। अमेरिकी विदेश विभाग का ये स्टैंड बताता है कि कम से कम पाकिस्तान को लेकर अमेरिका भारत से किसी भी तरह के विवाद में फंसना नहीं चाहेगा। The guardian की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्यकाल यानी कि पीएमओ सीधे तौर पर रो को कंट्रोल करता है और 2019 के बाद राष्ट्रीय सुरक्षा उपाय के रूप में इन गैर न्यायिक हत्याओं को अंजाम दिया गया है। ब्रिटिश अखबार the guardian की रिपोर्ट में जो दावा किया गया है, उसने दोनों देशों के अधिकारियों से इंटरव्यू लिए हैं और पाकिस्तान के जांचकर्ताओं ने उससे दस्तावेज दिए, जिससे पता चलता है कि भारत की विदेशी खुफिया agency research and analysis wing Pakistan में हुए टारगेट किलिंग्स में शामिल है, ये कहा जा रहा है गार्जियन के द्वारा। पर समस्या ये है कि भारत की छोड़िए, यहाँ पर पाकिस्तान के खुद के अंदर की स्थिति बहुत ही गड़बड़ है, बहुत ही गड़बड़ है। पाकिस्तान के क्वेटा में सोमवार को एक मस्जिद के पास विस्फोट हुआ। इस विस्फोट में एक पुलिसकर्मी की मौत हो गई, बारह लोग घायल हो गए। घायलों में पांच सुरक्षाकर्मी भी शामिल हैं। विस्फोट के बाद घायलों को तत्काल इलाज के लिए नजदीकी चिकित्सा सुविधा में ले जाया गया। विस्फोट के कारणों का पता लगाने के लिए जांच की जा रही है और ऐसी घटनाएं अब आए दिन करीब करीब रोज ही होने लगी है। हमने कल भी आपको इस बात को बताया था कि यहाँ स्थिति खुद ही खराब है, दूसरे को बोलने का कोई मतलब नहीं होता है। जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो अमेरिका के साथ साथ वर्ल्ड बैंक का भी यहाँ पर कहर टूट गया है पाकिस्तान के ऊपर। पाकिस्तान में चौंका देने वाले आर्थिक संकट से उबरने के लिए आईएमएफ के साथ जारी बेल आउट वार्ता के बीच विश्व बैंक ने भी नई शर्तें ला दी है। विश्व बैंक ने क्षेत्र आधारित छूट, मालिक कब्जेदार छूट और अनिवासी छूट जैसी सब्सिडी घटाने समेत संघीय और प्रांतीय खर्चों को एकीकृत कर राष्ट्रीय राजकोषीय नीति अपनाने का दबाव डाला है। और अगर ये सारा कुछ पूरा करता है पाकिस्तान तो पाकिस्तान के अंदर महंगाई होगी चरम पे। विश्व बैंक ने इस्लामाबाद को संवैधानिक आदेशों के साथ साथ एक राष्ट्रीय राजकोषीय नीति अपनाने को कहा है। उसने विभिन्न संघीय प्रांतीय राजस्व एजेंसियों को जीएसटी संग्रह एजेंसी में विलय करने, अगले वित्तीय बजट में कृषि पूंजीगत लाभ, रियल एस्टेट पर प्रभावी ढंग से कर लगाने की शर्तें भी लाद दी है। कहा जा रहा है कि अगर पाकिस्तान इन शर्तों को पूरा करता है तो उन्हें कड़े फैसले लेने होंगे। विश्व बैंक ने पाकिस्तान सरकार को ये भी कहा है कि वो संघीय और प्रांतीय स्तरों पर राजकोषीय उत्तरदायित्व ऋण सीमा के लिए एक नियम भी लागू करे। इन सुझावों के आईएमएफ कार्यक्रम का हिस्सा बनने की उम्मीद है, जिस पर पाकिस्तान के वित्त मंत्री मोहम्मद औरंगजेब अगले सप्ताह वॉशिंगटन में विश्व बैंक आईएमएफ के बैठकों में ऋणदाता के साथ चर्चा करेंगे। बैंक ने फेडरेशन और उसकी संघीय इकाइयों में जीएसटी सामंजस्य पर ठोस प्रगति की मांग रखी है और ये सारी चीजें यहाँ देखने को मिल रही है। अगर पाकिस्तान सारे नियमों को मानता है तो समझ लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर महंगाई और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। कुल मिलाकर खुद पाकिस्तान की परिस्थितियां ऐसी है कि वो किधर संभाले अभी उसे खुद ही समझ में नहीं आ रहा होगा। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।